मटके वाली का सपना। एक गाँव में एक निर्धन स्त्री रहती थी। वह बहुत परिश्रमी थी। वह मटके बनाती थी और उन्हें शहर ले जाकर बेचती थी। जो पैसे मिलते, उनसे घर के लिए चीज़ें खरीद कर लाती थी। एक दिन मटके वाली कुछ मटके लेकर शहर जा रही थी। चलते चलते वह थक गई। रास्ते में वह एक वृक्ष के नीचे बैठ गई। उसने मटकों को ज़मीन पर रखा, पोटली खोलकर खाना खाया और खा पी कर पेड़ के नीचे लेटी। वह सोचने लगी, मैं बहुत गरीब हूँ, पैसे के लिए कितनी मेहनत करती हूँ। मैं जल्दी अमीर कैसे बनूं? मैं आज मटके बेचकर एक मुर्गी खरीदूँगी। मुर्गी बहुत से अंडे देगी। अंडे बेचकर मैं बहुत सी मुर्गियाँ खरीदूँगी। फिर मैं रोज सैकड़ों अंडे बेचूँगी। इस तरह मेरे पास बहुत पैसा जमा हो जाएगा। फिर मैं एक गाय खरीदूँगी। मैं रोज शहर में गाय का दूध बेचूँगी। उन पैसों से बहुत सी गायें खरीदूँगी। फिर सब मुझे सेठानी जी कहेंगे। मैं एक नौकर रखूँगी। वह गायों को देखेगा, दूध दुहेगा। वह ठीक से काम नहीं करेगा तो मैं उसे ऐसे एक लात मारूँगी। मटके वाली ने ज़ोर से लात मारी। पैर पड़ते ही उसके सारे मटके टूट गए। वह रोने लगी और रोते रोते खाली हाथ लौटी।